कैसे हैं सब उमीद के टिम के सब खेरियत से होंगे और आज मैं मैं आ रही हूं किसी कबाब कड़ाई तो आए जलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ यहां पर मैंने आदा किलो कीमा ले लिया था और एक प्यास चॉप कर लिया था उसका पानी इची तरह से निकाल लिया था और ए कुटी लाल मिच आदा चाई के चमच लाल मिच और दो खाने के चमच कांट फ्लॉर इन सब चीजन को टाले के बाद मैं इंसको कर लूँगी अच्छे से चॉप और अब कीमा हमारा बिलकुल ठीक से चॉप हो गया और बिलकुल एक जैसा इसमें मिक्स्टर सारे स्पाइसी उगरा मिक्स हो चुकी हैं यहां पर मैंने एक सीख ली थी और उसके पर मैंने कबाब को लगा के उनको शेफ दे ली थी इस तरह हम सब को शेफ दे लेंगे और श कर लेते हैं यहां पर मैंने प्याज ले लिए थे मीडियम साइस के प्याज लिए थे मैंने छे से साथ अधर और अब हमने प्याज को पिंक करना है हमने ब्राउनी करना ज्यादा ब्राउनी करेंगे बस लाइट सा पिंक कर लेंगे इसको इसको मैं कवर करके रग दूंगी 5-6 मिंट के लिए और अब आप यह देख सकते हैं प्याज पिंक होना स्टार्ट हो गए है और अब मैं इसमें आड़ कर दूंगी टमाटर चार से पांच से तुद मैंने इसमें टमाटर लिये थे टमाटर डालने के बाद इसको 5-10 मिंट के लिए मैं कवर करके रख दूंगी ताके टमाटर भी अची तरह से गल दें और यहां पर हमारा मसाला रेड़ी हो गया है और इसमें मैं थोड़ा सा पानी आड़ करके इसको दाम पर रख दूंगी और यहां पर मैंने पैन में आईल डाल लिया है आईल को हम पहले कर लेंगे अची तरह से गरम फिर इसमें डा और कबाब हमारे यहां पर हो चुछे हैं फ्राइज और अब मैं इसको निकालने में इसको निकालने के बाद इनको थोड़ा से ठंडा करने हैं तब तक हम मसाले में पारिसे जाएड करते हैं यहां पर मैंने एक चमच जीरा लिया था अदा चाय का चमच लाल मिर्च अदा चाई की चमच हल्दी पाऊडर एक चाय का चमच नमक क्योंकि नमक हम इसमें कम डालेंगे क्योंकि कबाब में भी नमक है आदर चाय का चमच कुटी लाल मिर्च और अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और दो मोटी अलाइची और अब इसमें मैं एड़ कर दूंगी देही चार से पांच चमच मेने देहीं के लिए थे और अब हम मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे और मसाला तक्रीबन हमारा यहां पर भून चुका है क्योंकि मसाला ज्यादा भूना हो तो अच्छा लगता है और अब इसमें मैं आड़ कर दूँगी कबाब जब मैंने फ्राई किये थे कबाब आड़ करने के बाद इसको अपने स्थीधे चमच के साथ धलाने पर इस तरह यह तोटेंगे नहीं कबाब एड़ करने के बाद इसको मैं कवर करके रखूंगी मीडियम फ्लेम पे 10-15 मिट के लिए इसके बाद आप ये देखे ये बिल्कुल तयार है वा हमारा सालन और अब मैं इसको लास्ट में इसमें एड़ कर दूँगी काली मिर्च आदा चाई का चमच काली मिर्च में आड़ करूँगी आदा चाई का चमच इसमें जाएगा गरमसाला इन दोने चीज के लिए मैंने अद्रक को बरीग बरी कार लिया था और साथ धरी मिर्च और कोईले को भी मैंने गरम कर लिया था अच्छी तरह से और अब हम लास्ट में इसको दे देंगे कोईले का धाम अब मैं इसके इंदर डालूंगी ओयल और इसको कवर करके रख दूंगी पाँच मिट के लिए हम इसको कवर करके रखेंगे और ये हमारे सालन की अब है फाइनल लूक आप देख सकते हैं बहुत ही मज़दार बना था आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करें और मुझे बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है और आप मैं इसको टिशोप्ट कार लूँगी आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करें इंचाला आपको बहुत मज़ाएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सबस्क्राइब करना नहीं मुलिएगा इंचाला मिलेंगे नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज